नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों फाइनली saharsa forbesganj रेलखंड पर electrification complete हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं पूर्व मध्य रेलवे की ओर से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जो 22 तारीख को ही समस्तीपुर मंडल के छातापुर से फारबिसगंज तक जो रेलखंड है, इसमें 25,000 वोल्ट एसी विद्युत उपकरण का पावर जो है वो सप्लाई कर दिया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन दिया गया है, इसमें एक चेतावनी भी दी गई है कि जो रेलवे ढाला है वहाँ पर जो माल से लदे ट्रक या फिर ट्रैक्टर होते हैं उसमें जो क्षमता है उससे ज़्यादा लोडिंग जो है वो ना करें और जो तार है वो चार दशमलव अठहत्तर मीटर ज़मीन से ऊपर है, तो इस हिसाब से माल की लोडिंग करें और रेलवे क्रॉसिंग जो है वो क्रॉस करें। तो ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। लेकिन अगर बात करें फारबिसगंज से सहरसा तो कंप्लीट हो चुका है, लेकिन फारबिसगंज से दरभंगा की अगर बात करें तो फारबिसगंज से दरभंगा में अभी जो है समय लगेगा, क्योंकि सरायगढ़ तक ही कंप्लीट है और सरायगढ़ से तमुरिया तक जो है, तमुरिया से दरभंगा तक जो है electrification complete हुआ है। तमुरिया से सरायगढ़ तक अभी कंप्लीट होना बाकी है। पिछले कई वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि घोघरडीहा में काफ़ी तेज़ तेज़ गति से काम जो है वो चल रहा है इलेक्ट्रिफिकेशन का, लेकिन इसमें अभी जो है थोड़ा बहुत समय लगने वाला है। nirmali और सरायगढ़ के बीच में भी खंभे वगैरह लग चुके हैं, लेकिन अभी इलेक्ट्रिफिकेशन जो वायर है उस पर नहीं लगाया गया है। तो इलेक्ट्रिफिकेशन तो कंप्लीट हो गया है, अब एक्सप्रेस ट्रेन दौड़ाने की बारी है। लेकिन एक्सप्रेस ट्रेन दौड़ाने से पहले और भी कई सारी खामियाँ हैं, क्योंकि कई ऐसे पुल पुलिया हैं जो सीआरएस के दौरान डैमेज पाया गया था, उसके बदले में जो है दूसरा पुल पुलिया जो है बनाए जा रहे हैं, तो उसमें अभी वक्त लगेगा, लेकिन इलेक्ट्रिफिकेशन जो है वो कर दिया गया है। तो खैर इस पर एक्सप्रेस ट्रेन या फिर डेमू ट्रेन चलने के लायक तो तैयार हो ही चुका है, बस इंतज़ार है तो बस ट्रेन का कि कब इस पर ट्रेन जो है वो डेमू नहीं बल्कि मेमू ट्रेन जो है वो चला दी जाए, क्योंकि electrification complete हो चुका है तो अब डेमू की कोई ज़रूरत भी नहीं है, डायरेक्ट मेमू ट्रेन जो है वो चलाई जा सकती है। तो देखना होगा ये जो इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ है क्या इसके बाद जो है अब सिर्फ ट्रेन की बारी है या फिर और अभी लोगों को इंतज़ार करना होगा, क्योंकि काफ़ी लंबे वक्त के बाद जो है ये लाइन अभी कंप्लीट हुआ है और अब ट्रेन चलाने की बारी है। तो अब देखना होगा क्या होता है, जो भी होगा वो अपडेट आपके सामने होगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Bihar Express YouTube channel.